राधे राधे व्यूअर्स, आज मैं आपको ये वाला design बताऊंगी और ये design हमारा ऐसा दिख रहा है। ये इसकी सीधी तरफ से ये design है और इसका ये उल्टी साइड है, रॉन्ग साइड है। तो ये design बहुत खूबसूरत सा ये design है। आप जेंट्स sweater में, लेडीज़ sweater में, कार्डिगन में, कैप में, किसी में भी आप डाल के, किसी प्रोजेक्ट में आप डाल के इसे बना सकते हैं। बहुत खूबसूरत सा design है और बनाने में भी बहुत आसान है। तो ये design छः छः फंदों का design है। छः फंदे छः फंदे छः फंदे करके पूरा design बना हुआ है और इस तरीके से ऐसा दिख रहा है। ये बहुत सुंदर सा ये design है। तो इसे बनाने के लिए मैंने फंदे डाल लिए हैं तेईस। तेईस फंदों में हमारी तीन डिज़ाइनें बनेंगी। एक, दो, तीन, तीन डिज़ाइनें बनेंगी तेईस फंदों में। तो ये तेईस फंदे डाल लिए हैं। तो पहली सिलाई है और पहली सिलाई हम इसको उल्टा उल्टा बुनेंगे। पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे, वो उनको अपनी तरफ करेंगे और पूरे फंदे ऐसे उल्टे बनाते हुए एक कंप्लीट करेंगे। सारे फंदे ऐसे उल्टे बुनेंगे। तो ये सारे फंदे हम ऐसे उल्टे बनाते हुए पूरी सिलाई लास्ट में ये फंदा है, इसको ऐसे बुन लेंगे। तो उल्टी सिलाई बन गई है और अब हमारी उल्टी सिलाई है तो इसमें हम सीधा बुनेंगे। ऐसे उल्टी सिलाई में सीधा बुनेंगे। तो ये पूरी सिलाई हम सीधी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये पूरी सिलाई हम सीधी बनाएंगे। तो इसको बना लेते हैं पहले। तो सीधी सिलाई हमारी ऐसे, हमने उल्टी सिलाई को सीधा बनाते हुए कंप्लीट की। अब हमारी सीधी सिलाई है और सीधी तरफ से अब design बनाएंगे। तो पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे ऐसे। एक फंदा हमने सीधा बुन लिया और एक फंदा अब हम स्लिप करेंगे यहाँ पे। तो एक फंदा हमने बुन लिया, एक फंदा सीधा बुना, एक फंदा स्लिप किया। अब पांच फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे सीधे बुन लिए, एक फंदा फिर स्लिप कर लिया, फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा स्लिप। तो ये दो design बन गए, एक design ये पांच फंदों का, छः फंदे, फिर यहाँ एक दूसरा design बन गया। अब हमने एक फंदा स्लिप कर लिया, पांच फंदे अब हम सीधे बुनेंगे ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे ऐसे और जो लास्ट वाला फंदा है इसको भी सीधा बुनेंगे। तो ये design की हमारी पहली सिलाई है, इसको हमने ऐसे बुन लिया है। अब पहला फंदा ऐसे उतारेंगे और जो फंदा हमने बुना है उसको तो हम बुनेंगे ऐसे उल्टा। जो स्लिप किया था फंदा इसको हम स्लिप कर लेंगे। फिर पांच फंदे उल्टे, फिर जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, फिर पांच फंदे उल्टे, फिर जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, फिर पांच फंदे उल्टे और जो स्लिप फंदा किया था उसको स्लिप करेंगे। तो ये दूसरी सिलाई बन गई है और अब हमें इसी तरीके से छः सिलाई बुनना है। दो सिलाई बन गई है हमारी, चार सिलाई हमें और बनाना है। जो फंदा हमने स्लिप किया उसको स्लिप करेंगे और जैसे पहली रो बनाई है इसी तरीके से अब हम ये रो भी बनाएंगे। तो हमें इसकी छः सिलाई बनाना है। पांच फंदा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। तो ये हमारी तीसरी सिलाई है और इसमें भी हमने पांच फंदे बुने और एक फंदा स्लिप किया। ऐसे पांच फंदे बुने, एक फंदा स्लिप किया। उल्टी सिलाई में भी वैसा ही करेंगे जैसे हमने ये दूसरी सिलाई बनाई थी। तो पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा बुनेंगे, जो स्लिप फंदा किया था हमने उसको स्लिप करेंगे और जो फंदे बुने थे उल्टे उनको उल्टा बुनेंगे। तो पांच फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, फिर पांच फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, पांच फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप। लास्ट में ये दो फंदे बचे, इनको हम उल्टा बुन लेंगे। और अब हमारी सीधी सिलाई है, इसको भी हम जैसे हमने नीचे की सिलाइयाँ बनाई हैं उसी तरीके से इनको बुनेंगे। दो फंदे बुन लिए, एक फंदा स्लिप जो किया था उसी को स्लिप करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, जो स्लिप फंदा किया था उसको स्लिप कर लेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, फिर जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, फिर जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे। लास्ट में दो फंदे बचे, इनको भी बुन लेंगे। अब हमारी उल्टी सिलाई है, उल्टी सिलाई भी जैसे हमने नीचे की सिलाइयाँ बनाई हैं ऐसे ही इनको भी बुनेंगे। दो फंदे बुन लिए, जो स्लिप फंदा किया था उसको स्लिप करेंगे, पांच फंदे उल्टे। तो ये सिलाई भी हमारी ऐसी ही जाएगी। तो छः सिलाइयाँ हमारी ये बनती हैं, जिसमें हम जैसा है वैसा ही बनाते हैं। जो उल्टे फंदे बुनते हैं उनको उल्टा बनाते हैं और जो फंदा स्लिप करते हैं उसको उल्टी और सीधी दोनों सिलाइयों में स्लिप करते हैं। छः सिलाइयों में इसी तरीके से बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। अब सातवीं सिलाई है और अब हम इसको पूरा एक फंदा उतार के सारे फंदे उल्टे बनाएंगे। ऐसे जो हमने स्लिप किया था फंदा उसको भी हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे सारे फंदे। तो हमने ये सारे फंदे इस तरीके से सारे उल्टे बनाएंगे। बहुत इजी पड़ने वाला design है और कोई भी अगर नया बुनने वाला हो तो वो भी इसे बना सकता है। बहुत जल्दी ये design बन जाता है, बनाने में भी बहुत आसान है। सारी सिलाइयाँ सीधी और उल्टी ही हैं। तो ये हम सारे फंदे हमने उल्टे बना लिए। लास्ट वाला फंदा ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो ये सिलाई हमारी उल्टी बन गई है और हमारी उल्टी सिलाई जो है उसको हम सीधा बुनेंगे ऐसे, उसको उल्टा ना बुन के सीधा बुनेंगे ऐसे। तो सारे फंदे हम सीधे बनाएंगे ऐसे। तो ये सारे फंदे हम सीधे बुनेंगे। थोड़ा जल्दी बुनना है इसलिए क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाएगी इस वजह से, क्योंकि सारा सीधा और उल्टा है इसलिए ये थोड़ा सा जल्दी बुनना है। तो ये हमारी इस तरीके की design बन गई। अब हमारा design यहाँ से थोड़ा सा कटेगा यहाँ से, तो कैसे बनाएंगे, पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे और अब दो फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे, दो और पांच फंदे बुनेंगे ऐसे। एक जो उतारा था फंदा, चार फंदे सीधे बुनेंगे और अब ये बीच वाला फंदा ऐसे इसको स्लिप करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, दो तीन चार पाँच, पांच फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप, पांच फंदे सीधे, और एक फंदा स्लिप। लास्ट में पाँच फंदे सीधे। तो ये design हमारा इस तरीके से अब कट गया है। अब हमारा इसी तरीके से अब बनाया जाएगा। अब हम जैसे हमने छः सिलाइयाँ नीचे बनाई थी, सेम उसी तरीके से अब हमारी ये सारी सिलाइयाँ बनेंगी। तो जो फंदा हमने पाँच फंदे बुने थे उल्टे, उनको हम उल्टा बनाएँगे। जो स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, पाँच फंदे उल्टे, जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, फिर पाँच फंदे उल्टे, जो फंदा स्लिप किया था उसको स्लिप करेंगे, फिर पाँच फंदे उल्टे। तो हमारी इसकी ये छः सिलाइयाँ बनाई जाएँगी। फिर उसके बाद ये design चेंज होगा। तो इसकी भी वैसी ही बनाई जाएँगी जैसे हमने नीचे बनाई है। सेम तरीका वही है, सिर्फ design थोड़ा सा चेंज हुआ है बस। बाकी जैसे नीचे सिलाइयाँ छः बनाई थी ऐसे ही इसके ऊपर भी जितनी भी design ये बनेगी वहाँ तक इसी तरीके से छः सिलाइयाँ, पाँच फंदे बुने जाएँगे, एक फंदा उतारा जाएगा, पाँच फंदे बुने जाएँगे, एक फंदा उतारा जाएगा। इसी तरीके से ये design पूरा बनेगा। तो design भी आपको दिखने लगा है इस तरीके से। जो फंदा हमने बुना था उसको बुनेंगे, जो फंदा हमने उतारा था उसको हम उतारेंगे। तो design ऐसे ये दिखने लगा है, ऐसे ऐसे इसकी और एक सिलाई बनाई जाएगी, उसके बाद ये design चेंज होगा। पांच फंदे बुन लिए, एक फंदा स्लिप, जो स्लिप कर रहा है उसी को स्लिप करते हुए छः सिलाई बनाएंगे, सीधी और उल्टी मिला के। सातवीं सिलाई में design चेंज होगा। ये design इस तरीके से है और इसकी एक सिलाई और बनाएंगे, उसके बाद ये design चेंज होगा।
जो फंदा स्लिप है उसको स्लिप करेंगे, जो फंदे बुनने वाले हैं, जो बुने थे उन्हीं को बुनेंगे। तो बहुत सिंपल सा ये design है और बहुत आसानी से पड़ने वाला ये design है। आप किसी में भी इसे डाल के बना सकते हैं। बहुत खूबसूरत सा design है, देखने में सुंदर है, बनाने में बहुत आसान है। अब ये design हमारा यहाँ पूरी सिलाई अब उल्टी उल्टी बनाई जाएँगी। तो ये design इस तरीके से ऐसे बनने लगा है। इसकी एक सिलाई और बना देते हैं इसे। इसको पूरा उल्टा बनाया जाएगा, सारे फंदे उल्टे बनाए जाएँगे, जो उल्टी सिलाई है उसमें सीधा बुना जाएगा। अब ये design ऐसा बना है, ये आप देख पा रहे होंगे इस तरीके के ये design है। अब जो हमारी उल्टी सिलाई आएगी इसको हम सीधा बुनेंगे, सीधा बुनते हुए उल्टी सिलाई कंप्लीट करेंगे। उसके बाद ये design जैसे हमने नीचे बनाया था इसके ऊपर फिर वैसे ही बनाया जाएगा रो वन की तरह। और जब ये इस तरीके से बनाया जाएगा छः सिलाई तो ऐसी इतनी बड़ी बड़ी ये डिब्बी जैसे फूल जैसे बन जाते हैं। और जब इसे बार बार रिपीट करेंगे इन्हीं सिलाइयों को, आठ सिलाइयों को, तो इस तरीके से ये design दिखेगा। और बहुत खूबसूरत सा design है, बहुत सुंदर सा design है। तो ये design आपको कैसा लगा, मेरे बताने का तरीका आपको कैसा लगा, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।